हां, रेश्टोंट के बाद तो बहुत लंबी लाइन लगी है हां, लाइन तो लगी है, पता नहीं क्या बात है क्या लियें टे टी-वी के एक प्रोग्राम में एक रेश्टोंट के बारे में तो यह दिखाया जा रहा था होग सकता है उसी के वज़े से हो हाँ, अब समझ में आया मैंने टीवी पर इस gratin restaurant के बारे में देखा था gratin? इसका मतलब है पैसी नहीं पर अलाची कस के बस आप दी आपर फलता न रप नहीं शिंचान, हम अभी घर नहीं जाएंगे ये देखो, ये gratin restaurant है मतलब ये restaurant के नाम है तो क्या हम यहाँ पर खाना खाने आये हैं मॉम वैसे तो आज कोई काम नहीं है, तो खा सकते हैं मॉम, आपको बस हर जगा खाना ही बुच्छता है ना शिंचान, तुम्हें ये कहना चाहिए कि मुझे हर वक खाना ही सूचता है सॉरी, आपको इतना बेट करना पड़ा है हम आपी का इंतजार करें थी अब हमारी बारी है शिंचान माम, अगली आपकी ये बारी है तब तक आप हमारे मेरी देख सकती है हाँ, क्या पाती हरे वाँ, सब कुछ कित्ता अच्छा दिख रहा है सच में यहां तो बहुत सारी आलेगे लग आइटम है हाँ, और इसमें एक मिक्स सूप जैसा डिश भी दिख रहा है वाँ, यह तो बहुत टेस्टी लग रहा है माम वाँ, यहां की सारे डिश इस कित्नी अच्छी लग रही है हाँ, यहां पे इतनी अच्छी कुछ को आरे कि मेरे भूख बढ़ने लगए है प्लीज कोई चल्दी से काना दे तो हम इंतिजार भी तो कर रही है ना आपने रिसाइट कर लिया ना हाँ, एक मिक्स सूप ले आई और तुमें क्या चाहिए शिंचान मुझेक चाहिए तुम सूप क्यू नहीं ले रहे हो मुझे पैंकेक क्ाना है ठीक है माम आपका ओडर है एक मिक्स्ट सूप और एक पांकेट ओगी तुमने पैंकेक क्यू ओडर किया है क्योंगि मेरा भी पैंकेक काने का मिनकर रहा है माम औरना बस तोड़ी यह देर में रड़ी हो जाएगा शिंचान पता है बस तुम ने ही इस रेश्टराण में एक पांकेक और किया है क्योंकि मैं सबसे अलबिला हूँ मेरे कहने का मतलब वो नहीं ये रेश्टराण में सूप सबसे ज़्यादा फेमिस है और यहां सभी सूप की टेस्ट करने आए है और अगर तुम्हें मेरा सूप चाहिए तो मैं तुम्हें नहीं दूगी मैं भी नहीं दूगा मुझे तो चाहिए भी नहीं यहां का सूप इतना टेस्टी है उसके सामने पांकेक कौन खाएगा मेरा पैंकेक भी बहुत टीस्टी होगा सिर्व सरा विया इननमी कुली ता पार आगया सारी आपको वीट करना पड़ा ये रहा आपका पैंकेक को टीस्टी देग रहा है अरे हाँ सच्छ में इसकी तरफ देखिये भी मत चलो कोई बात नहीं मुझे चाहिए भी नहीं रेटिवी मेरा सूप अनेही वाला है हाँ शिंचान का पैंकेक पहले आगया ये अच्छी बात है हम दोनों का खाना साथ में कातम हो जाएगा शिंचान ठीक है तो पे मैंसे आनाम से खाज सकता हूँ ये तो बहुत ही तीस्टी है मैंने अपने पाच-चाही 한हाँ कीसी पार्ण के कभी नहीं काया है मैरा सूप भी तक नहीं आया बीतक अब्या मेरा सुप भी तक मैरा सूप इससे भी अच्छा होगा लेक ले न माम आपका सूप भी तक नहीं आया तुमने इतनी जल्दी खाना खतम कर लिया एक्स्क्यूज में मैडम, क्या मेरा मिक्स्ट सूप रड़ी होने के लिए टाइम लगेगा? मैं माती चाहती हूँ माम, आपका मिक्स्ट सूप है, इसलिए उसकी रचेप रड़ी होने में टाइम लगता है चलो, अच्छी बात है, वो मेरा ओडर गोली नहीं और वे से भी ये मिक्स्ट ग्राटन सूप में कई सारे आइटिम्स होते हैं ये लेडी लाइन में तो शायद मुझसे भी आगे खड़ी थी उसका मिक्स सूप अभी चक नहीं आया है और वो लेडी तो लाइन में मुझसे पीछे खड़ी थी उसका भी सूप नहीं आया है चलो, ठीक है बाब, इस तेस्ट आर में लाने के लिए ठांक यू हाँ, तुमने थाना इतनी जल्दी कतम कर लिया मेरा सूप आने तब तुम आराम से बैठ सकते हो ना ठीक है, तब तक में ड्रोइंग बनाऊगा अच्छा ठीक है, तुम आराम से ड्रोइंग बनाऊगा अले, ये क्या इसके तुम्हारे क्रियोंजार घर की चावी नहीं है घर की चावी नहीं है, बतलब हम घर नहीं जा सकते है चलो कोई बात नहीं, अच्छा है कि तुम्हारे डाट घर पर है चलो ये अच्छी बात हो गई अरे नहीं, याद आया उन्हें भी बाहर जाना था निट्सी, कर दो पेर मुझे क्लाइन के साथ एक जरुरी मिटिंग के लिए बाहर जाना होगा आपको डाट गूली बात याद आ गई है क्या मॉझे नहीं उन्होंने कहा था एक बचे ट्रेन पकड़नी है चलो अच्छा है, इसका मर्जब अब को घर पर ही होगे मैं भी उनसे कह रेती हो कि चाबी घर पर छोड़ दे आपको इंतजार करना पड़ा इंतजार करना पड़ा इंतजार खतम करके तुम्हारे डाट को स्टेशन पर भी मिल सकती हूँ चलो शरू करते हैं माफ कीजीगा, माफ कीजीगा मेरी जीब चाल गई है शिंचाएं, क्या तुम थोड़ा सूप लोगे? नहीं मूम मेरा पेट बर गिया है अच्छा ठीक है चलो मैं भी पूक माता हूँ इस तो बहुत आने पर अच्छा पर भी वाम सूपे फूप मारीय तभीय तिल्टा हो जागा शिंचाएं, आपको सूप में नहीं पीपा रही हूँ वाम आपको पता है ना टमाटर तो बहुत ज़्यादा गरम होता है इससे ज़रा आराम से खाएगा पानी मिलेगा प्रीज इससे आराम से खाएगा बना आपकी जीप चल जाएगी पानी मिलेगा प्रीज आराम थोड़ा साओ आराम सेरा केड़ी भी देखीजिए एक बजली वाला है टाइम मेरे पास टाइम आराम मैंने बहुत ज़्यादा पानी मिलिया फेज घर गया है लेकिन मॉम यह को बताएए आपका सूप कैसा था मेरा सूप और टेस्टी था लेकिन तुम क्यों पूछ रहे हो मैं तो उसे ठीक से इंजॉय भी नहीं कर भाएग यह कौन है यह बच्चों के साथ ऐसे क्यों भाग रही है और मुझे क्यों देख रही है यह तो मिट्सी है शिंचैन निपावारी मिट्सी उसे ग्रेट हो गई यह मेरे पॉकेट में क्या है अरे हाँ मॉम अपने घर से बाहर निकलते वक्त मेरे पास थी चावी तुम्हारे पास थी मैं अपना खॉला भी ठीक से नहीं था पर हुआ हुआ हुआ